हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की क्लास में हम करने वाले हैं class 10 science का chapter number 3 metals and non metal से इंपॉर्टेंट MCQs। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक मोटिवेशनल कोट देख लेते हैं। लिखा हुआ है, परीक्षा के समय हमेशा शांत रहे, बौखलाते वो हैं जिन्होंने पूरी तैयारी नहीं की। काफ़ी अच्छा बात बोला गया है। एग्जाम के टाइम में आप कभी भी पैनिक मत कीजिएगा, आपने जितना तैयारी कर रखा है आप उस पर भरोसा रखिएगा। ठीक है, उस पर ऐसा करने से आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। नहीं तो आप अगर पैनिक कर गए, दूसरे बच्चों का बात सुनकर घबरा गए, तो आप जितना पढ़े हैं उस, उसके अकॉर्डिंग आप मार्क्स स्कोर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो हमेशा अपने हार्ड वर्क पे बिलीव कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। प्रोसेस आपको पता ही है, जैसे ही आपको क्वेश्चन दिखे आपको वीडियो को पॉज कर देना है और उस क्वेश्चन को पहले खुद से ट्राई करना है, और उसके बाद मेरे एक्सप्लेनेशन को भी जरूर सुनिएगा, क्योंकि हम एक्सप्लेनेशन करने के दौरान कुछ और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात बताएंगे उस क्वेश्चन से रिलेटेड, जिसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, और वीडियो पूरा एंड तक देखें, पूरा एंड तक आप वीडियो देखिएगा तो आपको काफ़ी चीज़ सीखने को मिलेगा। अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन, किस किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसके बारे में आपको पता चलेगा, और पूरा चैप्टर आपका एक इसी वीडियो के थ्रू रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। लिखा हुआ है कि which of the following is not correct, गलत स्टेटमेंट आपको फाइंड आउट करना है। पहला स्टेटमेंट है metals are hard but potassium is exceptionally soft metal. तो ये बताइए राइट है कि रॉन्ग है? तो ये राइट स्टेटमेंट है। मेटल्स जनरली हार्ड होते हैं, लेकिन कुछ मेटल्स खासकर से अल्कली मेटल्स जैसे कि सोडियम, लिथियम, पोटेशियम, ये सब काफ़ी सॉफ्ट होते हैं। ठीक है, तो स्टेटमेंट नंबर 1 राइट है यहाँ पे। स्टेटमेंट 2 देखें, non metals are bad conductor of electric current but graphite is good conductor of electricity. तो ये भी बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है कि नॉन मेटल्स जनरली इलेक्ट्रिसिटी का उतना अच्छे कंडक्टर नहीं होते हैं, लेकिन ग्रेफाइट जो कि एक एलोट्रोप है कार्बन का, ये बात आप याद रखेंगे। ठीक है, ये अच्छा कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। आप मुझे कार्बन का एक और एलोट्रोप बताइए तो आप बोलेंगे डायमंड, ये नेच-, हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है। ठीक है, तो ये भी राइट है। स्टेटमेंट नंबर सी देखते हैं, oxide of sodium metal dissolves in water to form alkali, ये राइट है कि रॉन्ग है? तो ये भी बिल्कुल राइट है। ऑक्साइड ऑफ सोडियम यानी इसका फॉर्मूला क्या होता है, N A two O, sodium oxide plus water में डिसॉल्व हो जाता है एच टू ओ और अल्कली यानी एक बेस बना देता है, तो यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा एन ए ओ एच। बैलेंस करने के लिए आप सिर्फ यहाँ पे 2 लगा देंगे। ठीक है, तो इस इक्वेशन के ऊपर भी क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए हम आपको ये बता दिए। और ऑप्शन नंबर डी पे आ जाते हैं, metals like aluminium and zinc react vigorously with cold water. ये बताइए ये राइट है कि रॉन्ग है? तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। ठीक है, क्योंकि एल्यूमिनियम, आयरन, जिंक ये ऐसे मेटल्स हैं जो ना ही कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं ना ही हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। ठीक है, लेकिन ये स्टीम के साथ रिएक्ट करते हैं। ठीक है, और मेटल ऑक्साइड और हाइड्रोजन देते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी रॉन्ग है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Two, assertion reason based question है। एसर्शन लिखा हुआ है कि मेटल्स आर मेलिएबल। मेलिएबल का मतलब क्या होता है? इसको आप हथौड़े से मारेंगे तो ये पचक पचक के चादर थिन शीट जैसा बन जाएगा ये, ठीक है। तो ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है कि मेटल्स मेलिएबल होते हैं। रीज़न, मेटल्स मेलिएबल इसलिए होते हैं कि they can be easily hammered into thin sheets. इसको आप हथौड़े से मार के थिन शीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो इसी रीज़न से ये मेटल्स को मेलिएबल कहा जाता है। तो both A and R are true और रीज़न भी करेक्ट एक्सप्लेनेशन है एसर्शन का। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। Name the metal that does not react with cold as well as hot water but reacts with steam. इसके ऊपर हमने अभी बात किया था, तीन मेटल का नाम आपको बताया जो ना ही ठंडे पानी ना ही गर्म पानी से रिएक्ट करता है, लेकिन स्टीम के साथ रिएक्ट करता है। वो तीन मेटल कौन से हो गए? एल्यूमिनियम, आयरन और जिंक। तो यहाँ पे ऑप्शन में हमें आयरन दिख रहा है तो इसको हम टिक टिक कर देंगे, ठीक है। चलिए number four, which of the following oxides of iron would be obtained on prolonged reaction of iron with steam. हमें पता है आयरन ठंडा गर्म पानी से रिएक्ट नहीं करता है, लेकिन स्टीम के साथ रिएक्ट करता है, वाटर वेपर के साथ। तो रिएक्ट करने के बाद कौन सा ऑक्साइड बनाएगा बताइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो इसका आपको इक्वेशन पता होना चाहिए, आयरन प्लस स्टीम यानी वाटर ही होगा वो एच टू ओ, और यहाँ पे आपको मिलता है iron oxide F E three O four plus H two. Explanation के दौरान हम आपको बताए थे कि ये इसको आप इस फॉर्मूले को याद कर लीजिएगा, ठीक है। और बैलेंसिंग भी हो सके तो याद करके रखिएगा ताकि एग्जाम में टाइम बच जाए, खासकर इस इक्वेशन के लिए। यहाँ पे थ्री डालते हैं, यहाँ पे फोर डालते हैं और यहाँ पे फोर डालते हैं, ठीक है। ये इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप डायरेक्ट याद करके रख लीजिएगा। तो यहाँ पे कौन सा कंपाउंड बन रहा है, कौन सा ऑक्साइड बन रहा है, F E three O four. Option number C हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नंबर फाइव पे आ जाते हैं। Which of the following are not ionic compounds. सबसे पहले तो आप सोचिए कि आयनिक कंपाउंड्स होता क्या है। तो आयनिक कंपाउंड ऐसे कंपाउंड होते हैं जो मेटल प्लस नॉन मेटल मिलके बनाते हैं, ठीक है। इसमें इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र होता है, गेन, कोई इलेक्ट्रॉन गेन करता है, कोई इलेक्ट्रॉन लूज करता है। मेटल्स इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं और नॉन मेटल्स इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं, ठीक है। तो ऐसे जो कंपाउंड बनते हैं उनको आयनिक कंपाउंड कहा जाता है। तो इन चारों में से बताइए कौन सा आयनिक कंपाउंड है। तो यहाँ पे पोटेशियम है, कैल्शियम है। पोटेशियम एक मेटल है, कैल्शियम नॉन मेटल है, तो ये एक आयनिक कंपाउंड है, ठीक है। पूछा है कौन सा आयनिक कंपाउंड नहीं है, ठीक है, तो ये तो नहीं होगा। एच सी एल हाइड्रोजन एक नॉन मेटल है, क्लोरीन भी नॉन मेटल है, तो ये आयनिक कंपाउंड नहीं है, ठीक है। तो ये एक आंसर होने वाला है हमारा। कार्बन टेट्राक्लोराइड, तो कार्बन भी नॉन मेटल, क्लोरीन भी नॉन मेटल, तो ये भी आयनिक कंपाउंड नहीं है, क्योंकि आयनिक कंपाउंड में मेटल नॉन मेटल दोनों होना पड़ेगा। तो ये भी होने वाला है आंसर हमारा। एन ए सी एल, ये तो बहुत ही फेमस आयनिक कंपाउंड है, क्योंकि ये मेटल है, ये नॉन मेटल है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो आंसर कौन सा हो रहा है हमारा, टू एंड थ्री, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है। चलिए आगे मूव करें क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन है an element A is soft and can be cut with a knife. कोई एलिमेंट ए है वो काफ़ी सॉफ्ट है और उसको छुरी से आप काट सकते हैं। तो इतना पढ़ के ही आपके दिमाग में आया होगा कि वो एलिमेंट कौन सा हो सकता है, क्या तो सोडियम हो सकता है और नहीं तो पोटेशियम हो सकता है, ठीक है। एनसीईआरटी बुक में यही दोनों का जिक्र है। फिर this is very reactive to air and can not be kept in open air, air से भी काफ़ी विगरसली रिएक्ट करता है, ठीक है। It reacts vigorously with water, water से भी काफ़ी विगरसली रिएक्ट करता है, इसलिए हम इन सब मेटल्स को केरोसिन में डुबो के रखते हैं, ठीक है। तो पूछा गया है identify the element from the following, वो एलिमेंट कौन सा है बताइए। तो यहाँ पे ऑप्शन में हमें सोडियम दिख रहा है तो हम सोडियम टिक कर देते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगर ऑप्शन में हमें पोटेशियम दिख रहा होता तो उसको भी टिक कर देते। चलिए नंबर सेवन का आंसर बताइए। A copper coin is kept immersed in a solution of silver nitrate for some time. What will happen to the coin and the color of the solution? बताइए क्या होगा। तो यहाँ पे ये एक मेटल है और ये एक मेटल सॉल्ट है सिल्वर नाइट्रेट। तो यहाँ पे होने से डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। हमें सोचना पड़ेगा कि क्या कॉपर सिल्वर को यहाँ से डिस्प्लेस कर सकता है। इसके लिए हमें यहाँ पे मेटल रिएक्टिविटी सीरीज देखना पड़ेगा। यहाँ पे कॉपर देखिए यहाँ पे है, सिल्वर यहाँ पे है, कॉपर ऊपर में है यानी कॉपर ज़्यादा रिएक्टिव है, कॉपर सिल्वर को डिस्प्लेस कर देगा। तो यहाँ पे एक ऑप्शन जो दिया था नो चेंज, नो चेंज तो नहीं होगा, यहाँ पे कुछ रिएक्शन होगा, कुछ कलर चेंज भी होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी तो आंसर नहीं होने वाला है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कॉपर जो है सिल्वर को डिस्प्लेस कर देगा और ये जो सिल्वर है उस कॉइन के ऊपर डिपॉजिट हो जाएगा, ठीक है। तो silver deposits on coin due to displacement reaction and white और colourless silver nitrate turns blue. Silver nitrate का ओरिजिनल कलर जो है वो वाइट या फिर कलरलेस होता है और जैसे ही कॉपर जुड़ जाता है तो उसका कलर कहीं पे ब्लू हो जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर एट में, लिखा है कि what happens when calcium is treated with water. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो भी मेटल्स है इनका वाटर के साथ रिएक्शन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आप एनसीईआरटी बुक का जो पेज नंबर 43 है इसको आप अच्छे से स्टडी करके जाएंगे, ठीक है। तो कैल्शियम कैसे रिएक्ट करता है, तो नंबर वन में लिखा है it does not react with water, तो ये तो रॉन्ग स्टेटमेंट है, पानी के साथ रिएक्ट करता है। It reacts violently with water, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि आप एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग जाएंगे तो वहाँ पे एक लाइन मिलेगा the reaction of calcium with water is less violent, इसलिए यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। नंबर थ्री में लिखा है कि it reacts less violently with water, तो ये राइट स्टेटमेंट है। और फोर में लिखा है कि bubbles of hydrogen gas formed stick to the surface of calcium, तो ये, ये भी राइट स्टेटमेंट है, ठीक है। कैल्शियम जो है प्लस पानी के साथ रिएक्शन होता है और बन जाता है एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, एक बेस, ठीक है, और प्लस हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होता है। और ये जो हाइड्रोजन गैस है इसका जो बबल्स है ये कैल्शियम के ऊपर चिपक जाता है, जिस वजह से ये जो कैल्शियम जो मेटल है ये पानी में फ्लोट करने लग जाता है, ठीक है। इसी के ऊपर एक क्वेश्चन आपका सैम्पल पेपर में भी पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री और फोर राइट है, तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा एट का।
चलिए नाइन पे आ जाते हैं। लिखा हुआ है कि an element A reacts with oxygen to form an oxide, ठीक है। This oxide dissolves in water to give an aqueous solution which turns red litmus blue. ये जो ऑक्साइड है वो रेड लिटमस को ब्लू करता है। सिर्फ रेड लिटमस को ब्लू करता है, इससे हमें क्या पता चल रहा है? इससे पता चल रहा है कि ये जो ऑक्साइड है वो क्या है, बेसिक है। बेसिक है, इससे एक बात और पता चल जा रहा है कि ये मेटल, जो, ये जो एलिमेंट था ये क्या है, मेटल है कि नॉन मेटल है। तो ये बात आपको पता होना चाहिए कि जो मेटल है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके बेसिक ऑक्साइड देते हैं, ठीक है। और जो नॉन मेटल होते हैं ना, ये नॉन मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या तो एसिडिक नहीं तो न्यूट्रल ऑक्साइड देते हैं। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, what is the chemical nature of the solution. ये जो ऑक्साइड का जो सॉल्यूशन बनाया गया था उसका केमिकल नेचर क्या है, तो ये ऑक्साइड का नेचर है बेसिक, ठीक है। तो बेसिक दो ऑप्शन में हमें दिख रहा है। और क्वेश्चन नंबर टू में पूछा गया कि is element A a metal और non metal. Since element A का जो ऑक्साइड है वो बेसिक है, इस वजह से हम बोल सकते हैं कि ये जो एलिमेंट है ये क्या है, एक मेटल है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये। Next question ten, which of the following properties is not generally exhibited by ionic compounds. कौन सा आयनिक कंपाउंड का प्रॉपर्टी नहीं है? Number A solubility in water, पानी में सॉल्युबल होते हैं, ये इसका प्रॉपर्टी है। आयनिक कंपाउंड्स आर सॉलिड, ये भी इसका प्रॉपर्टी है। हाई मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट, ये भी इसका प्रॉपर्टी है। Electrical conductivity in solid state, नहीं, सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते हैं, मोल्टन स्टेट में करते हैं, तो ये इसका प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। ऑप्शन नंबर डी होगा इसका राइट आंसर। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में आने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप सभी से कि जिनको ये वीडियो पसंद आ रहा है और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे फ़ायदा क्या होगा, चैनल को ग्रो करने में हेल्प मिलेगा, ठीक है। और जैसे जैसे चैनल ग्रो होगा वैसे वैसे आपको और भी अच्छे अच्छे कंटेंट्स देखने को मिलेंगे इस चैनल पे। और जिनको पता नहीं है तो इस चैनल पे मैथ, साइंस, एसएसटी और इंग्लिश ये चारों ही सब्जेक्ट को काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ा रखा गया है। आप एक बार प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट कीजिए, वीडियो सेक्शन देखिए, आपको जरूर वहाँ पे ऐसे वीडियोज़ मिलेंगे जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो अगर अच्छा लग रहा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो रेगुलर वीडियोस देखते हैं लेकिन चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो जरूर उनसे रिक्वेस्ट है कि आप एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे पूछा गया है कि what do you mean by amphoteric oxide. क्या होता है एम्फोटेरिक ऑक्साइड? तो देखिए जनरली जो मेटल ऑक्साइड जो होता है ना, इसका नेचर हमने अभी देखा ये बेसिक नेचर के होते हैं, तो ये एसिड के साथ रिएक्ट करके क्या देते होंगे, सॉल्ट प्लस वाटर देते होंगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की तरह, ठीक है। लेकिन ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड ये ऐसे मेटल ऑक्साइड होते हैं जो एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और वाटर तो देते ही हैं, साथ ही साथ ये बेस के साथ भी रिएक्शन करके सॉल्ट प्लस वाटर देते हैं। मतलब ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड ऐसे मेटल ऑक्साइड है जो एसिड एसिडिक नेचर के भी होते हैं, बेसिक नेचर के भी होते हैं, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा इलेवन का option number C, ये एक ऐसे मेटल ऑक्साइड है जो एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट और वाटर देते हैं, इनको एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहा जाता है, ठीक है। ये ऐसे मेटल ऑक्साइड होते हैं, समझे। और दो एम्फोटेरिक ऑक्साइड का एग्जाम्पल आप याद रखेंगे। सबसे पहला है aluminium oxide A L two O three और दूसरा है zinc oxide Z N O, very important, ठीक है। ये दो एम्फोटेरिक ऑक्साइड का नाम आप अच्छे से याद रखेंगे और इनका रिएक्शन कैसे होता है एसिड और बेस के साथ वो, वो भी आपको पता होना चाहिए। ये आपको एनसीईआरटी बुक का पेज नंबर 41 में आपको मिल जाएगा इसका रिएक्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 12 पे आ जाते हैं। Which of the following metals will melt at body temperature? कौन सा इनमें से मेटल है जो बॉडी टेम्परेचर पे मेल्ट हो जाएगा, पिघल जाएगा? बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर होगा गैलियम और सीजियम, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। आप अपने हाथ पे भी रखेंगे तो वो मेल्ट हो जाएगा। आगे मूव करें क्वेश्चन नंबर 13 पे। लिखा हुआ है कि 2 millilitre each of concentrated H C L, H N O three and a mixture of concentrated H C L and concentrated H N O three in the ratio three is to one were taken in test tubes labelled as A, B and C. आपके पास तीन टेस्ट ट्यूब है, ए, बी और सी। टेस्ट ट्यूब ए में आपने कंसनट्रेटेड एच सी एल लिया हुआ है, टेस्ट ट्यूब बी में आपने कंसनट्रेटेड एच एन ओ थ्री लिया हुआ है और टेस्ट ट्यूब सी में आपने इन दोनों एसिड का मिक्सचर लिया हुआ है थ्री इज टू वन में, ठीक है। यानी हमें समझ में आ रहा है ये इसको क्या बोलते हैं, इसको एक्वारीजिया बोलते हैं। तो टेस्ट ट्यूब सी में आपने एक्वारीजिया ले रखा है। फिर आगे लिखा हुआ है a small piece of metal was put in each test tube, एक मेटल का टुकड़ा आपने तीनों टेस्ट ट्यूब में डाला। No change occurred in test tube A and B but the metal got dissolve in test tube C respectively. Test tube A और बी में तो कुछ चेंज देखने को नहीं मिला, लेकिन टेस्ट ट्यूब सी में वो मेटल डिजॉल्व हो गया, ठीक है। द मेटल कुड बी, बताइए वो मेटल कौन सा हो सकता है। तो हमें पता है टेस्ट ट्यूब सी में एक्वारीजिया है और एक्वारीजिया में गोल्ड और प्लेटिनम जैसे जो मेटल्स है वो उसमें डिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन में दिख रहा है gold, option number B A U, ये हो जाएगा इसका आंसर। अगर ऑप्शन में प्लेटिनम भी दिया होता तो हम उसको टिक कर देते, ठीक है। नंबर 14 पे आते हैं, which metal is the poorest conductor of heat, बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो एनसीईआरटी बुक में इसके लिए लिखा हुआ है कि लेड और मर्क्यूरी दोनों को पुअर कंडक्टर ऑफ हीट बोला गया है, लेकिन इन दोनों में से भी सबसे ज़्यादा पुअरेस्ट कंडक्टर कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा लेड, ठीक है। ये बात आप याद रखेंगे। और एग्जाम में आपसे गुड कंडक्टर के बारे में भी पूछ सकते हैं, तो सिल्वर और कॉपर ये दोनों गुड कंडक्टर ऑफ हीट है। चलिए नंबर 15 पे आ जाते हैं। एसर्शन रीजन क्वेश्चन है। एसर्शन में लिखा हुआ है we use copper and aluminium wire for transmission of electric current, बताइए राइट है कि रॉन्ग है। तो ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। और रीजन इसका दिया है कि they have low resistance and ductile. Ductile मतलब आप इसको खींच खींच कर तार की तरह बना सकते हैं, ठीक है। और रेजिस्टेंस कम है मतलब इलेक्ट्रिसिटी अच्छा फ्लो करेगा। तो यही दो प्रॉपर्टी का वजह से इन दोनों को यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिट करने के लिए। तो दोनों ही राइट है और ये इसका करेक्ट रीजन भी है, यानी option number A right answer होने वाला है।
नंबर 16, एसर्शन लिखा हुआ है the compound M G C L two, metal और नॉन मेटल मिलकर बना, ये एक आयनिक कंपाउंड है, will not conduct electricity in solid state. हाँ, सॉलिड स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करेगा, बिल्कुल राइट है। और रीजन इसका है movement of ions in ionic compounds is not possible in solid state, तो ये भी बिल्कुल राइट रीजन है। Option number A right answer. 17, name a non metal which is lustrous. काफ़ी इजी सा क्वेश्चन है, सबको पता है। आयोडीन ऐसा नॉन मेटल है जो लस्टरस है, साइन करता है। 18, which among the following statements is incorrect for magnesium metal. Magnesium के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है? Number A, it burns in oxygen with a dazzling white flame. ये आपका चैप्टर नंबर 1 एक्टिविटी से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, तो ये बिल्कुल राइट है, ठीक है, मैग्नीशियम इस फ्लेम के साथ जलता है। Number B, it reacts with cold water to form magnesium oxide and evolves hydrogen gas. बताइए ये राइट है कि रॉन्ग है? तो ये यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगा। मैग्नीशियम जो है वो कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता है, ये हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करता है और स्टीम के साथ भी रिएक्ट कर ही लेगा। और ये भी जब रिएक्ट करता है तो इसमें जो हाइड्रोजन गैस बनता है ना, वो हाइड्रोजन गैस इसका सरफेस पर चिपक जाता है, जिस वजह से ये फ्लोट करने लग जाता है सरफेस पे, ठीक है, कैल्शियम की तरह ही। तो ऑप्शन तो बी यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट है। सी देख लेते हैं एक बार। सी में लिखा है कि it reacts with hot water to form magnesium hydroxide and evolves hydrogen gas, right है। डी में लिखा है कि it reacts with steam to form magnesium hydroxide and evolves hydrogen gas, ये भी राइट है। कोल्ड वाटर के साथ ही रिएक्ट नहीं करता है, बी रॉन्ग होगा, बी आंसर होगा इसका, ठीक है। 19, which of the following are correct representation for the ionic compounds formed. बहुत ही फेमस, एक एन ए सी एल है और एक एम जी सी एल टू है, तो किसमें करेक्ट तरीके से दिखाया गया है इलेक्ट्रॉन का गेन और लॉस, बताइए। तो पहला ऑप्शन देखें तो एन ए प्लस सोडियम एक इलेक्ट्रॉन खोया है, और क्लोरीन देखिए, क्लोरीन में दो डॉट दिया गया है, इसका मतलब क्या है, क्लोरीन दो इलेक्ट्रॉन गेन किया है। और हमें तो पता है कि क्लोरीन का आउटर मोस्ट सेल में 7 इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये एक ही इलेक्ट्रॉन लेके सेटिस्फाई होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो डॉट दिखाने की वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ये रॉन्ग हो गया, ठीक है, एक डॉट होना चाहिए था। ऑप्शन नंबर बी देखें यहाँ पे तो सोडियम प्लस है, क्लोरीन में 7 क्रॉस है और एक ठो ब्लैक डॉट है, तो ये राइट है, ठीक है, N A plus C L minus, ये तो राइट है, ये चेक करते हैं। मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन छोड़ता है, क्लोरीन, अब क्लोरीन एक ही इलेक्ट्रॉन ले सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे दो क्लोरीन है तो एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर हो जाएगा, तो यहाँ पे भी ये रॉन्ग हो गया क्योंकि यहाँ पे फिर से दो डॉट दिखा दिया गया है क्लोरीन में। और सी अगर देखें तो एन ए प्लस है, सी एल माइनस, क्लोरीन में एक डॉट है, बिल्कुल राइट है ये। एम जी टू प्लस, एक मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन छोड़ता है और एक क्लोरीन एक लेता है और दूसरा क्लोरीन भी और एक लेता है, ऐसे शेयर हो जाता है, तो ये राइट है यहाँ पे, ठीक है। डी देख लेते हैं, डी कैसे रॉन्ग है, इसमें भी दो डॉट दिया गया है क्लोरीन में, तो इस वजह से ये रॉन्ग हो गया। Option number C right answer है।
ट्वेंटी देखिए, Sandhya took three beakers A B and C containing zinc sulphate, silver sulphate and iron two sulphate solution respectively. Copper pieces were added to each beaker. The solution will appear blue in the case of dash. बताइए, तीन बीकर है, एक में जिंक सल्फेट है, एक सिल्वर सल्फेट, एक आयरन सल्फेट, तीनों में कॉपर डालते हैं, किसमें ब्लू कलर होगा? तो जिसमें कॉपर रिएक्शन कर लेगा, कॉपर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कर लेगा, तो वहाँ पे ब्लू कलर हो जाएगा। तो हमें पता करना होगा कि कॉपर क्या जिंक को डिस्प्लेस कर पाएगा, तो इसके लिए हमें फिर से मेटल रिएक्टिविटी सीरीज देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं इधर है कॉपर और इधर है जिंक, जिंक ऊपर है तो कॉपर तो जिंक को डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है, तो बीकर ए में तो ब्लू कलर नहीं देखने को मिलेगा। सिल्वर सल्फेट, सिल्वर से चेक करते हैं, कॉपर यहाँ पे, सिल्वर यहाँ पे, सिल्वर नीचे है, तो हाँ कॉपर सिल्वर को रिप्लेस कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ब्लू कलर देखने को मिलेगा बी में, ठीक है। इसका भी चेक कर लेते हैं, आयरन टू सल्फेट, कॉपर क्या आयरन को डिस्प्लेस कर पाएगा? यहाँ पे है कॉपर, आयरन, आयरन ये, यहाँ पे ये रहा, तो आयरन ऊपर में है तो इसको भी डिस्प्लेस नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो सिर्फ ब्लू कलर हमें बीकर बी यानी सिल्वर सल्फेट इसमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये जो रिएक्टिविटी सीरीज है आपको अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है। जब हम चैप्टर पढ़ा रहे थे तो इसको याद करने का एक ट्रिक भी बताए थे, उम्मीद करते हैं आपको याद होगा। और जिन्होंने अगर ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन नहीं देखा है और उन्हें प्रॉब्लम है तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक देंगे और आई बटन में भी लिंक देंगे, उस चैप्टर को एक बार अच्छे से देख जाइएगा, ठीक है, सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। ट्वेंटी वन देखिए, the electronic configuration of three elements X Y Z are इतना इतना इतना, which of the following is correct. तो बताना है, ऑप्शन देखकर पता चल रहा है कि बताना है कौन सा मेटल कौन सा नॉन मेटल है। तो एक्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है two comma eight, outer most shell में एट है, मतलब ये फील्ड सेल है, ठीक है, तो ये तो नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। फिर वाई में लिखा हुआ है two comma eight comma seven, मतलब ये एक इलेक्ट्रॉन लेके सेटिस्फाई हो जाएगा, तो ये लेने वाला है, मतलब ये है नॉन मेटल, ठीक है। और जेड में दो है तो इसके लिए दो छोड़ना ईजी रहेगा, तो ये देने वाला है, ये मेटल है, तो इस वजह से ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वाई नॉन मेटल है और जेड मेटल है, डी राइट आंसर है, ठीक है। Twenty two, in the given reaction aluminium oxide है, कुछ याद आ रहा है एल्यूमिनियम ऑक्साइड को देखकर? अभी आपको थोड़ी देर पहले बताए थे कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड ये क्या है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, ये बेस के साथ रिएक्शन दे रहे हैं और क्या बनाएँगे, सॉल्ट प्लस वाटर बनाएँगे। तो यहाँ पे सॉल्ट नहीं लिख के एक्स लिखा गया है और पूछा गया है कौन ये एलिमेंट एक्स क्या है, तो सोडियम है और एल्यूमिनियम है, तो यहाँ पे बनता है sodium aluminate N A L O two, option number A इसका राइट आंसर होगा, ठीक है।
23 पे आते हैं, लिखा है reaction between X and Y forms compound Z. अच्छा बात है, X loses electron and Y gains electron. इससे हमें समझ में आ गया कि एक्स इलेक्ट्रॉन छोड़ता है मतलब एक्स मेटल है और वाई जो है ये नॉन मेटल है, ठीक है। फिर आगे बोला है which of the following properties is not shown by Z. अच्छा, एक्स और वाई मिलकर जेड बन रहा है तो एक्स मेटल है और वाई जो है ये नॉन मेटल है, और जेड क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा आयनिक कंपाउंड। तो इनडायरेक्टली हमसे पूछ रहे हैं कि आयनिक कंपाउंड का कौन सा प्रॉपर्टी नहीं है। देख रहे हैं क्वेश्चन का लेवल, तो हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है इसका, लो मेल्टिंग पॉइंट ये नहीं होता है, ठीक है, ये तो यही हो गया रॉन्ग। सी देख लेते हैं, conduct electricity in molten state, तो ये भी प्रॉपर्टी होता है। ऑकर एज सॉलिड, ये भी प्रॉपर्टी होता है। पूछा गया था कौन सा, पूछा गया था कि कौन सा प्रॉपर्टी नहीं होता है, तो बी हो जाएगा इसका right answer. 24, which of the following represent the correct order of decreasing reactivity. ये तो रिएक्टिविटी सीरीज से डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसके लिए आपको रिएक्टिविटी सीरीज अच्छे से याद होना चाहिए। तो ये रहा, यहाँ पे हम देखेंगे कि सही ऑर्डर में है कि नहीं। सबसे पहले मैग्नीशियम है, फिर जिंक है, फिर एल्यूमिनियम, नहीं एल्यूमिनियम ऊपर है, इनकरेक्ट ऑर्डर हो गया, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है एल्यूमिनियम से, जो कि यहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक है, यहाँ पे एल्यूमिनियम ज़्यादा रिएक्टिव दिख रहा है, तो ये तो रॉन्ग हो गया। अगर हम बी देखें तो मैग्नीशियम है, ये रहा मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम ये रहा, जिंक ये रहा, आयरन ये रहा, तो ये एकदम करेक्ट ऑर्डर में सजा के लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। 25 देखिए, name the metal that does not react with any physical state of water. ऐसा मेटल बताइए जो वाटर के साथ रिएक्ट करता ही नहीं है, चाहे ठंडा पानी हो, गर्म पानी हो, स्टीम हो, किसी के साथ रिएक्ट नहीं करता है। तो ऐसा आपके एनसीईआरटी बुक में चार मेटल का नाम लिखा हुआ है, ठीक है। एक है लेड, दूसरा है कॉपर, तीसरा है सिल्वर और चौथा है गोल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन वाइज जाए तो ऑप्शन में हमें कॉपर दिख रहा है तो इसको हम टिक कर देंगे। तो ये चारों मेटल का नाम आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए 26, an element A forms two oxides AO and AO2। अच्छा बात है। The oxide AO is neutral whereas the oxide AO2 is acidic in nature. कुछ समझ में आ रहा है आपको? एक मेटल, एक जो ऑक्साइड है वो न्यूट्रल है और एक ऑक्साइड जो है वो एसिडिक है। इसका मतलब हमें समझ में आ गया कि ये जो एलिमेंट ए है ये क्या है बताइए, ये नॉन मेटल है, ठीक है। Would you call element A a metal और नॉन मेटल? तो ये तो यही क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, non metal. समझ में आया कि नहीं आया? आया। 27, the non metal which exist as liquid at room temperature. इनमें से बताइए कौन सा लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है। तो काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है ये, ब्रोमीन हो जाएगा इसका answer B. 28, graphite is an allotrope of, इसका जिक्र पहले ही कर चुके हैं, कार्बन।
क्वेश्चन नंबर 29 लिखा है कि an element E combines with oxygen to form an oxide E two O which is a good conductor of electricity. ठीक है, write the formula of the compound formed when it combines with chlorine. यही ई जब क्लोरीन के साथ कंबाइन करेगा तो किस फॉर्मूले का कंपाउंड बनेगा? तो यहाँ से हमें कुछ हिंट लेना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन का वैलेंसी दो होता है तो दो ई के साथ लगा हुआ है, और ई का वैलेंसी पक्का वन होगा तभी तो यहाँ पे वन है ऑक्सीजन के बगल में। ठीक है, तो इससे हमें पता चल गया कि ई का वैलेंसी वन है। क्लोरीन का वैलेंसी हमें पता है वन होता है, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो फॉर्मूला क्या बन रहा है, E C L. One one तो लिखते नहीं है, तो E C L option number C में है, सी हो जाएगा राइट आंसर। थर्टी एसर्शन में है when most of the metals are treated with nitric acid they do not produce hydrogen gas. बताइए राइट है कि रॉन्ग है? काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, तो ये बिल्कुल राइट है कि ज़्यादातर मेटल्स जब नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन गैस वहाँ पे नहीं देते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो नाइट्रिक एसिड है ये एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये जो हाइड्रोजन बनता है उसको ऑक्सीडाइज करके वाटर में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, तो इसी वजह से हाइड्रोजन गैस नहीं मिलता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर अगर, अगर आपको थोड़ा और डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप एनसीईआरटी बुक का पेज नंबर 44 में जाएंगे, वहाँ पे एक्टिविटी 3.11 है, उसके नीचे दो पैरा आपको देखने को मिलेगा। वो दो पैरा को आप अच्छे से स्टडी करेंगे। ठीक है, इसमें से एक क्वेश्चन हाई चांसेस है कि एक क्वेश्चन बन जाएगा यहाँ पे। ठीक है, और एक बात आप और भी याद रखेंगे कि कॉपर जो है वो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता है। ये स्टेटमेंट पे क्वेश्चन आ सकता है। 31 देखिए, ये भी असर्शन रीजन है। लिखा है कि the colour of copper sulphate solution changes when a piece of zinc is dropped in it. बताइए राइट है कि रॉन्ग है? कॉपर सल्फेट ब्लू कलर का होता है, तो यहाँ पे इसका कलर तभी चेंज देखने को मिलेगा जब ये जो जिंक है ये इसको डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के तहत डिस्प्लेस कर दे। तो, तो देखते हैं जिंक इसको डिस्प्लेस कर पाएगा कि नहीं। यहाँ पे है कॉपर, यहाँ पे है जिंक, तो जिंक आराम से कॉपर को डिस्प्लेस कर देगा क्योंकि जिंक ऊपर है। तो ये बिल्कुल राइट है, चेंज हो जाएगा कलर। रीज़न है कि copper is more reactive than zinc, ये तो रॉन्ग हो गया, जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है कॉपर से। ठीक है, तो ये रॉन्ग होने से ही ऑप्शन नंबर सी हो जाता है इसका राइट आंसर। नंबर 32 पे आते हैं, ये भी असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चन है। लिखा है कि ionic compounds are usually hard, तो बिल्कुल राइट है। In all ionic compounds their positive and negative ions are held together by strong ionic bond, so they so they are rigid and hard solids. बिल्कुल सही रीजन है। ठीक है, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव आयन का जो फोर्स है उस वजह से ये हार्ड मतलब सॉलिड होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दोनों ही सही है, करेक्ट रीजन भी है। 33 देखते हैं, इसमें पहले लिखा हुआ है कुछ statement. Sample of four metals A B C and D were taken and added to solutions given in the following table one by one. The results obtained are as follows. Use the above table to answer the following questions about metals A B C D.
चार मेटल्स हैं यहाँ पे ए बी सी डी, चारों को एक करके इन सब सॉल्यूशन में डाला गया, ठीक है, और ये सब रिजल्ट पाया गया। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन क्या है, उसके बाद इस टेबल को स्टडी करेंगे। वही टेबल फिर से यहाँ पे दिया गया है, क्वेश्चन पढ़ते हैं। Which is the most reactive metal, सोच के बताइए कौन सा सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है। तो इसका आंसर हमें यहाँ से देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि जो ए जो है वो आयरन को डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है, नो रिएक्शन। बी डिस्प्लेस कर दे रहा है, सी नहीं कर पा रहा है, डी भी नहीं कर पा रहा है। मतलब इन चारों में से सिर्फ बी ही है जो आयरन को डिस्प्लेस कर पा रहा है, तो बी सबसे ज़्यादा रिएक्टिव हो गया, ठीक है। तो बी मोस्ट रिएक्टिव है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। समझ में आया? Thirty four, what would you observe when metal B is added to a solution of copper sulphate. जब बी को कॉपर सल्फेट में ऐड करेंगे तो क्या पता क्या होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ए जो है कॉपर को डिस्प्लेस कर दे रहा है, तो ए जब डिस्प्लेस कर दे रहा है तो बी भी आराम से डिस्प्लेस कर देगा, क्योंकि बी ज़्यादा रिएक्टिव है ए से। तो B displaces copper, option number A हो जाएगा इसका right answer. Thirty five, arrange A B C and D in the order of decreasing reactivity. चलिए, तो हमें पता है सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन सा है, बी। बी के बाद उसके बाद कौन रिएक्टिव है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ए जो है वो कॉपर को डिस्प्लेस कर पा रहा है, सी और डी नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब ए ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। अब पता करना है सी और डी में कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, तो यहाँ पे देखते हैं सी सिल्वर को डिस्प्लेस कर पा रहा है, डी नहीं कर पा रहा है, तो सी ज़्यादा रिएक्टिव हो गया और डी सबसे कम रिएक्टिव। तो ऑप्शन वाइज जाए तो B A C D, option number B right answer होगा, ठीक है। बस तो यही हो गया टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चंस। और वीडियो को एंड करने से पहले एक होमवर्क आपको देंगे, ये देखिए आपके स्क्रीन पर आ रहा है, इसको आपको सॉल्व करना है और इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। और उम्मीद करते हैं आपने टोटल ये थर्टी फाइव क्वेश्चंस के जरिए काफ़ी चीज़ सीखा होगा और कई सारे क्वेश्चन खुद से भी किए होंगे। बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप कितने क्वेश्चन सही कर पाए हैं, ठीक है। और वीडियो को छोड़ने से पहले एक ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए इस वीडियो को, उनको भी ये चैलेंज दीजिए और उनसे पूछिए कि उनका मार्क्स कितना आ रहा है। और अगर कोई बच्चा चैनल में नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। और इस थर्टी फाइव क्वेश्चन में कोई भी डाउट आया है तो आप कमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.